नमस्कार मित्रों, जय सिया राम। मित्रों, आप सभी का मेरे YouTube चैनल विराट ज्योतिष चिंतन में हार्दिक स्वागत है। मित्रों, पिछले वीडियो में मैंने चर्चा शुरू की थी गुरु ग्रह की, कि गुरु ग्रह मकर राशि में प्रवेश कर चुके हैं। अभी तक वे धनु राशि में चल रहे थे और तीन महीनों के लिए वे मकर राशि में भ्रमण करेंगे। तो उसी को लेकर मैंने चर्चा शुरू की थी और सिंह राशि तक का हाल मैंने बता दिया था। आज के इस वीडियो में मैं कन्या राशि से लेकर मीन राशि वालों तक का हाल बताऊंगा। तो शुरुआत करते हैं कन्या राशि से। कन्या राशि वालों के लिए ये गुरु का राशि परिवर्तन अच्छा ही सिद्ध होगा, लेकिन कार्य क्षेत्र के लिहाज से थोड़ी दिक्कतें भी खड़ी करेगा। इस कालखंड में भूमि वाहन संबंधी समस्याएं हल हो सकती हैं। भाग्य का भी थोड़ा सहयोग मिलेगा आपको। धर्म अध्यात्म में रुचि जागृत होगी। ये एक उपयुक्त समय है जब आप दैवीय कृपा के लिए प्रयास कर सकते हैं। मित्रों व निकट के परिचितों से थोड़े संबंध अच्छे बना के चलें। सुखों में आपके वृद्धि होगी और योजनाओं में सफलता प्राप्त होगी। इस गोचर में आपका क्रोध बढ़ सकता है, इसलिए जो भी निर्णय करें वे शांत भाव से करें। निवेश में भी थोड़ी सावधानी रखें। तुला राशि, तुला राशि वालों को इस गोचर में थोड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। कार्य क्षेत्र के दृष्टिकोण से तो समय अच्छा रहेगा। माता जी के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। बिजनेस, नौकरी आदि में लाभ के योग हैं। इस गोचर में आपकी जान पहचान व संबंधों का दायरा भी बढ़ेगा। जमीन जायदाद के मामलों में थोड़ी मधुरता से संयम रखते हुए काम लें और उन मामलों को निपटाएं तो बेहतर होगा। घर परिवार में भी आप अपने व्यवहार पर नियंत्रण रखें। इस दौरान जो भी निर्णय लें सोच विचार कर लें, दूसरों की सलाह अवश्य ले लें। स्वास्थ्य का भी बहुत ध्यान रखने की जरूरत होगी, लापरवाही बिल्कुल न करें। यदि दिक्कतें बढ़ें तो मंगलवार को बंदरों को पुए खिला दिया करें। वृश्चिक राशि, गुरु का ये राशि परिवर्तन आपको एक नई ऊर्जा देगा और आप उत्साह व ऊर्जा से भरपूर अपने सभी कार्यों को संपादित करेंगे। इस गोचर में आपको यात्रा के अनेक अवसर मिल सकते हैं। भागदौड़ थोड़ी ज्यादा करनी पड़ेगी, लेकिन बेहतर होगा कि व्यर्थ की यात्राओं से बचे रहें। सामाजिक संबंध बढ़ेंगे, नए मित्र बनेंगे और उनसे लाभ के भी योग हैं। इस गोचर में अविवाहित लोग विवाह के बंधन में बंध सकते हैं। इस गोचर में आपको गुप्त शत्रुओं से थोड़ा सावधान रहने की जरूरत होगी, क्योंकि वे आपको हानि पहुंचा सकते हैं। इसलिए बहुत ज्यादा किसी पे भरोसा ना करें और निर्णय भी खूब सोच विचार कर लें। अब बात करते हैं धनु राशि की। धनु राशि वालों के लिए ये एक अच्छा समय कहा जा सकता है। आपकी प्रगति होगी, लाभ में वृद्धि होगी, सामाजिक मान सम्मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी, लेकिन आपकी वाणी व्यवहार व अहंकार थोड़ा बढ़ा हुआ रहेगा। वाणी पर बहुत नियंत्रण रखने की ज़रूरत होगी। करियर के लिहाज से देखें तो वक्त अच्छा है, भागदौड़ और परिश्रम की अधिकता तो रहेगी, लेकिन आपके सभी कार्य बनेंगे। दाम्पत्य जीवन में मधुरता की थोड़ी कमी नज़र आ रही है। किसी भी प्रकार के वाद विवाद टकराव से बचें। किसी नई योजना के क्रियान्वयन के लिए ये वक्त अनुकूल है। थोड़ा प्रयास करने पर निकट भविष्य में आपको सफलता भी मिल जाएगी। इस दौरान आपको कोई आर्थिक जोखिम लेने से बचना चाहिए। धन के मामलों में किसी पर ज़्यादा भरोसा न करें। मकर राशि। मकर राशि वालों का ये कालखंड मिला जुला असर देगा। चिंताएँ और उलझने बढ़ेंगी, लेकिन उनका समाधान भी होगा। आप ऊर्जा से भरपूर रहेंगे, लेकिन क्रोध व अहंकार को नियंत्रित किए रहें। आर्थिक लाभ होगा, कार्यों में थोड़ी अड़चने आएँगी। ये वक्त धर्म और आध्यात्मिक रुचि जागृत करेगा और आप बहुत ही मज़बूत होकर उभरेंगे। बहुत ज़्यादा तनाव लेने से या भाग दौड़ से बचे रहें, वरना स्वास्थ्य खराब हो सकता है। स्वास्थ्य के प्रति आपको इस कालखंड में थोड़ी सतर्कता रखनी ही पड़ेगी। अविवाहित लोगों के विवाह तय हो सकते हैं, लेकिन विवाह के लिए नवंबर और उसके बाद का वक्त ही बेहतर रहेगा। इस कालखंड को एक अवसर रूप में देखें और आलस्य से बचे रहें। बात अब कुंभ राशि की। कुंभ राशि के लिए वक्त थोड़ा कठिन दिख रहा है। व्यर्थ की उलझने और तनाव की अधिकता रहेगी, साथ साथ धन खर्ची भी बढ़ेगी। मन को नियंत्रित करने का प्रयास करें तथा वाणी पर नियंत्रण रखे रहें। ये गोचर आपके स्वास्थ्य को भी प्रभावित करेगा। इस गोचर में आपको यात्राएँ भी बहुत करनी पड़ सकती हैं, जिनसे मन आपका अशांत रहेगा और धन भी बहुत खर्च होगा। बेहतर होगा कि इस गोचर में किसी भी प्रकार के वाद विवाद में न उलझें। गुरु और शनि की बारहवें भाव में स्थिति धार्मिक व आध्यात्मिक क्रियाकलापों के लिए बेहतर है, इसलिए इसका लाभ उठाएँ। स्वास्थ्य पर भी बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। और अंत में बात मीन राशि वालों की। मीन राशि वालों के लिए ये वक्त ठीक रहेगा। आर्थिक पक्ष मज़बूत दिख रहा है, मित्रों से पूर्ण सहयोग मिलेगा और संतान पक्ष की स्थिति भी सुखद रहेगी। आमदनी में वृद्धि होगी और अचानक धन लाभ के योग भी हैं। वैसे करियर व कार्य क्षेत्र मज़बूत रहेगा। संभावना यह भी है कि आपका प्रमोशन और वेतन वृद्धि हो जाए। जो लोग अविवाहित हैं, वे विवाह बंधन में बन सकते हैं। कोई अच्छी खबर भी आपको सुनने को मिल सकती है। इस गोचर में आपकी पहले से की गई कोई प्लानिंग मूर्त रूप ले सकती है, यानी वह सफल हो सकती है वह प्लानिंग। संतान पक्ष का थोड़ा ध्यान रखे रहें, निवेश भी बहुत सोच विचार कर करें। तो मित्रों, इसी के साथ मैं अपनी बात समाप्त करता हूँ। मिलेंगे अगले वीडियो में किसी नए विषय के साथ। तब तक जय सिया राम, नमस्कार।